आज पूरे देश में कांग्रेस पार्टी विरोध करने जा रही है अडानी को लेकर, जिस तरीके से कहना है कि एसबीआई और एलआईसी का पैसा जो निवेश किया गया है, इससे पूरे देश के लोगों में कहीं ना कहीं नुकसान हो सकता है अगर अडानी देश छोड़कर भागता है।
अच्छा, एसबीआई और इंश्योरेंस कंपनी कह रहा है कि मैं ठीक हूँ, हमको कोई लॉस नहीं है, हम जितना दिए हैं उसका प्रॉपर्टी मेरे पास है। और एसबीआई के लिए और लाइफ इंश्योरेंस के लिए कलेजा फट रहा है कांग्रेस पार्टी को। ये देश में किसी को काम नहीं करने देंगे। जिस तरह से देश को हताशा और निराशा में कांग्रेस पार्टी ने लंबे अरसों तक रखा है, उसी हताशा और निराशा में देश को पुनः ले जाना चाहते हैं। व्यवसाय है, व्यवसाय में ऊपर और नीचे हो सकता है, इससे देश को क्या, और देश क्या जो जो संस्थाएं हैं वो काम कर रही है, इसमें parliament का कौन काम फंक्शन पर गया है? parliament नियम बनाने के लिए है, न कि किसी का विरोध करने के लिए। इसलिए कांग्रेस पार्टी की आदत हो गई, कांग्रेस पार्टी के पास कोई काम है नहीं।
संसद में भी इस मुद्दे को लेकर कांग्रेस काफी हमलावर है सरकार पर, आरजेडी भी जेपीसी की मांग कर रही है।
अच्छा, जब इस देश में अन्य संस्थाएं काम कर रही है तो जेपीसी कोई उसके एक्सपर्ट हैं क्या? ये डाटा शीट देखने के लिए कोई एक्सपर्ट एमपी वहां जीत के गए हैं क्या? जेपीसी का काम यही है क्या? इसलिए कुछ है, कोई न कोई मुद्दा चाहिए अपने आप को भड़काने के लिए, और इनके भड़काने से कोई भारत की जनता भड़कने वाली नहीं है। जो विकास की गति देश में आगे पकड़ा है वो सबको भाता है, सबको अच्छा लगता है।
बिहार में upendra kushwaha को लेकर upendra kushwaha ने जेडीयू जेडीयू को nitish kumar से मांग की है कि अब पार्टी में उस तरीके के जो लोग हैं उनसे हमें पार्टी को बचाना है और एक चिट्ठी लिख दी है।
देखिए, अब पार्टी को क्या बचाएंगे? अब जेडीयू बचने वाला एक कहावत है, मरल घोड़ा घास खाता है। जेडीयू तो लगभग लगभग मृत प्राय हो गया है, इसलिए upendra kushwaha उसमें बेकार दिमाग खपा रहे हैं। कहावत है, धान कूटने पर चावल निकलेगा, भूसा कूटने से मेहनत बर्बाद होता है, तो वो मेहनत बर्बाद कर रहे हैं। जेडीयू किसी भी स्थिति और परिस्थिति में अगला चुनाव लड़ते लड़ने के समय समय तक ये समाप्त हो जाएगा।
बीजेपी के साथ जाने के सवालों पर उन्होंने कहा है कि ये वही लोग रूमर्स उड़ा रहे हैं जिनके पास मेरे सवालों का जवाब नहीं है।
बीजेपी के पास, बीजेपी सारे लोगों के लिए ऐसे भाग दौड़ में विश्वास करने वाले और पलटी मारने वाले बड़ा महत्वाकांक्षा रखने वालों पर प्रतिबंध लगा दिया है। भारतीय जनता पार्टी को ऐसे महत्वाकांक्षी लोगों से कोई लेना देना नहीं है।